इस वीडियो में हम जानेंगे कि sheikh hasina के एग्जिट के क्या रीजंस हैं, sheikh hasina के टाइम पर India Bangladesh के रिलेशंस किस तरह से प्रॉस्पर हुए, sheikh hasina के जाने से किन किन मोर्चों पर इंडिया को परेशानी या चैलेंजेस झेलना पड़ेंगे, बांग्लादेश इंडिया के लिए किस तरह से सिग्निफिकेंट है, क्या रोल है, साथ ही साथ वो क्या चैलेंजेस हैं जो नई गवर्नमेंट के आने से इंडिया फेस करेगा, और साथ ही बांग्लादेश में स्टेबिलिटी लाने के लिए इंडिया क्या रोल प्ले।
चलता चल तू चलता चल तू चलता चल।
जय हिंद दोस्तों, रिसेंट एसएसबी इंटरव्यूज के लिए जो बच्चे जाएंगे उनसे India Bangladesh Relations के ऊपर काफी सारे सवाल हो सकते हैं। पर्सनल इंटरव्यू के अंदर आपसे इस बारे में पूछा जा सकता है, या फिर ये आपके लेक्चरेट या फिर जीडी का टॉपिक हो सकता है। अगर जीडी का टॉपिक होगा तो इसमें डेफिनेटली आपसे पूछा जाएगा कि भाई करंट जो सिचुएशन है बांग्लादेश में उसको इंडिया किस तरह से स्टेबल कर सकता है, या फिर यहां इसी तरह का माहौल रहेगा तो ये किस तरह से इंडिया को डिस्टर्ब कर सकता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि India Bangladesh के बीच में रिलेशन जो है वो काफी लंबे टाइम से और एकदम स्टेबल टाइप से रिलेशन है, और अभी डायरेक्टली इंडिया और बांग्लादेश के बीच में किसी तरह की फाइट स्टार्ट नहीं हुई है। जनरली अब जब हम बच्चों को देख रहे हैं इस टॉपिक पर जीडी करते हैं तो बच्चा एकदम से शुरू हो जाता है कि तीस्ता रिवर के पानी की दिक्कत आ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। दोस्तों आपको यहां पर माइंड को यूज करते हुए उन सारी बातों का जिक्र करना है कि भाई अगर sheikh hasina के बजाय कोई और गवर्नमेंट पे आएगा तो उसका जो इंडिया के साथ में डीलिंग से वो किस तरह से रहने वाला है, किस तरह से इन्फिल्ट्रेशन, इन्फिल्ट्रेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, किस तरह से हमारे क्लोज अलाई था जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में हमेशा इंडिया को सपोर्ट करता था पिछले 15 ईयर से, साथ ही साथ क्या बांग्लादेश के अंदर जो रह रहे माइनॉरिटीज हैं उनके साथ में किस तरह का रिलेशन रखा जाएगा, बिहेवियर होगा। तो आज के वीडियो में हम लोग एकदम डीप में डिस्कस करेंगे कि क्या आ, जो है India Bangladesh Relations के क्या मेन पॉइंट्स हैं, क्या रीजंस हैं जिस वजह से sheikh hasina को एकदम से एग्जिट करना पड़ा, sheikh hasina के दौरान इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन में क्या आ, मजबूती आई थी, क्या स्ट्रेंथ आई थी, sheikh hasina के जाने के बाद से वहां किस तरह से इंडिया की जो स्टेबल चीजें थी उनको डिस्टर्ब हो सकता है और क्या वे फॉरवर्ड हो सकता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, और इसमें हम वही सारे पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं जो मैंने आपको ऑलरेडी बताए हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि क्या वो वजह रही, reason behind sheikh hasina से एग्जिट। sheikh hasina का वहां से एग्जिट हुआ, sheikh hasina ने एकदम से वहां रेजिग्नेशन दिया और बांग्लादेश से निकल करके उन्होंने इंडिया में आ गई। तो क्या वजह रही? तो सबसे बड़ी वजह थी कि पीसफुल स्टूडेंट जो डेमोन्स्ट्रेशन था evolving into an nation wide movement की स्टूडेंट जो अपना मूवमेंट कर रहे थे और वो मूवमेंट था रिजर्वेशन को लेकर के, तो ये जो मूवमेंट था ये एकदम से नेशन वाइड मूवमेंट में कन्वर्ट हो गया। The peaceful student protest against the freedom fighter reservation of 30% in civil services galvanized into a nationwide movement due to government's heavy handed approach. कि भाई ये स्टूडेंट का जो मूवमेंट था ये पूरे देशव्यापी मूवमेंट कैसे बन गया, क्योंकि गवर्नमेंट ने थोड़ा सा मूवमेंट करने वाले प्रोटेस्टर्स को स्ट्रिक्टली काबू करने की कोशिश की।
The attack on students by Awami League student wing, Awami League जो कि पार्टी थी sheikh hasina की, तो इनकी स्टूडेंट विंग जो थी, उनके स्टूडेंट विंग ने इन आंदोलनकारियों पर जो अटैक किए वो भी एक प्रॉब्लम रही, है ना। Imposition of strict curfew with a shoot and sight order and labelling the demonstrators as Razakars, है ना। जो विरोध कर रहे थे उनको क्या आ, क्या कह दिया गया, गलती से रजाकार्स कह दिया गया। हालाँकि बाद में उस पर क्लेरिफिकेशन भी दिया गया था कि हमने रजाकार नहीं किया। यहाँ रजाकार का मतलब एक तरह से वो व्यक्ति होता है जो अपने लोगों के साथ गड़बड़ करता है, गद्दारी करता है। तो ये एक फर्स्ट रीजन था कि sheikh hasina को बांग्लादेश से एग्जिट करना पड़ा। सेकंड रीजन जो था दोस्तों, वो slowing down the economic growth, कि बांग्लादेश ने लास्ट ट्वेंटी इयर्स में काफी फास्ट और काफी रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ की थी। एंड पूरी दुनिया में लोग बांग्लादेश का एग्जाम्पल दे रहे थे कि भाई अगर आपको इस्लामिक कंट्रीज देखना है तो आप बांग्लादेश का एग्जाम्पल देख लीजिए, जहाँ पर सिर्फ इकोनॉमी के अलावा कोई डिस्कशन नहीं होता है। बट प्रॉब्लम यह हो रही थी कि भाई कुछ टाइम से वहाँ की इकोनॉमी जो है वो डाउन हो रही थी। वर्ल्ड बैंक ने भी जो है कुछ इस तरह के एस्टिमेशंस दिए थे, तो इस वजह से लोगों के सेंटिमेंट्स जा रहे थे sheikh hasina के अगेंस्ट। तो ये सेकंड रीजन हो गया। थर्ड रीजन है दोस्तों कि इरोडिंग डेमोक्रेटिक वैल्यूज, कि भाई जो पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हुए 14 में, 18 में और उसके बाद 24 में, इन इलेक्शंस के अंदर लोगों ने कहा कि भाई ये तो डेमोक्रेटिक रूप से हो ही नहीं रहे हैं, अपोजिट जो पार्टियाँ हैं, अपोजिशन की जो पार्टियाँ हैं, उनके लोगों को जेल में डाला हुआ है और इलेक्शंस हो रहे हैं। तो कई सारे लोगों ने जो है यहाँ पर वोटिंग नहीं की, लो टर्नआउट हुआ, वायलेंस हुई, कई लोगों ने बाइकआउट किया अपोजिशन पार्टीज ने। इस तरह से लोगों को लग रहा था कि भाई ये जो अभी 24 में गवर्नमेंट जो इलेक्ट होकर के आई है ये कहीं भी डेमोक्रेटिकली इलेक्ट नहीं हुई, ऐसा कुछ लोगों का सोचना था। तो this was also the reason. Fourth reason था reliance on hard power to maintain control, कि जब वहाँ पर है ना Hasina's government increasingly relied on hard power to maintain control, this created a climate of fear and repression. तो भाई देखो द डिजिटल सिक्योरिटी एक्ट 2018 जब आया, became a potent weapon for the government and ruling party activist to silence critics and stifle freedom of online expression. तो उन्होंने जो लोग विरोध कर रहे थे उनको हाई हैंडेडली दबाना शुरू कर दिया, हार्ड पावर का इस्तेमाल किया, जिससे लोग असंतुष्ट हो गए। इंक्रीजिंग इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, कि भाई जो है कई सारे वहाँ पर भी बैंक के स्कैम हुए, करप्शन हुए, उसकी वजह से लोगों को लगा कि आप इतना काम कर रहे हैं उसके बदले में दाम नहीं मिल रहा है। इकोनॉमिक इनइक्वालिटी की जो है वहाँ पर स्थिति पैदा होने लगी। And these are the five biggest reasons behind the Sheikh Hasina exit from Bangladesh. अब बात करते हैं सर एग्जिट तो हो गया, अब इस एग्जिट के बाद क्या हुआ, how did India Bangladesh relations prosper under Sheikh Hasina regime, कि जब sheikh hasina प्राइम मिनिस्टर वहाँ रही लगभग 15 इयर्स तक, तो इंडिया के रिलेशंस बांग्लादेश के साथ किस तरह से मजबूत हुए। तो पहला जो है कि भाई eradication of anti India terror groups, कि कई सारे ग्रुप्स हैं, जनरली छोटे मोटे ग्रुप्स ही होते हैं, बट एंटी इंडिया जो वहाँ पर ग्रुप्स काम करते थे, sheikh hasina ने इन ग्रुप्स को एकदम से जो है अपने कंट्रोल में कर लिया। इससे एंटी इंडिया एक्टिविटी वहां पर लगभग खत्म हो गई थी। Second, increase in bilateral trade, कि sheikh hasina और और हमारे उस टाइम से प्राइम मिनिस्टर जो रहे हैं देश के, उनके बीच में अच्छे रिलेशंस थे, अच्छे निगोशिएशंस थे, तो उसी की बदौलत जो है India Bangladesh के बीच में बायलेटरल ट्रेड काफी बढ़ा और हमने जो है South Asian free trade area जो है 2011 से हम उसको फॉलो कर रहे थे। तो पहला तो यह हुआ कि इंडिया ग्रुप्स को वहां पर कंट्रोल कर लिया गया। सेकंड था बायलेटरल ट्रेड काफी बढ़ गया था। थर्ड जो है दोस्तों इंक्रीज्ड कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट की कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए गए थे जिससे इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कनेक्टिविटी काफी बढ़ गई थी। तो इसमें जो है inauguration of the Akhaura Agartala cross border rail link and Khulna Mongla port rail line in November 2023, ये जस्ट अभी अभी स्टार्ट हुआ था कि हम रेल लिंक भी बना रहे थे, पोर्ट्स भी डेवलप कर रहे थे, तो ये कनेक्टिविटी वहां पर इंक्रीज हो रही थी। Five operational bus routes between India and Bangladesh including connections from Kolkata, Agartala and Guwahati to Dhaka. तो पांच अलग अलग बस रूट्स वहां पर हो गए थे जिसमें हम कोलकाता, अगरतला और गुवाहाटी से डायरेक्ट ढाका को कनेक्टिविटी हमने दे दी थी। ठीक है, agreement for the uses of the Chittagong and Mongla ports to ease the movement of cargo between mainland India and the north east, कि भाई सेंट्रल इंडिया जो है हमारा, मतलब central part of the India है, यहां से हम अपने जो नॉर्थ ईस्ट के हमारे स्टेट से वहां हम जो है मूवमेंट के लिए, कार्गो मूवमेंट के लिए चिटगांव और मोंगला पोर्ट्स को यूज करने की हमें जो है एग्रीमेंट हमने कर लिया था। तो these are the big developments. साथ ही साथ दोस्तों discussion on free trade agreement चल रहा था कि चलो भाई अब चूंकि आ, जो है ऐसा टाइम आ गया है कि ग्लोबलाइजेशन का दौर वापस से सिकुड़ता जा रहा है, हर देश अपनी इकोनॉमी को अपने हिसाब से आगे बढ़ाना चाह रहा है, तो ऐसे में India Bangladesh जो है वो डिस्कशन कर रहे थे कि चलो भाई अब हम जो है ट्रेड को क्या कर देते हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लेते हैं। साथ ही साथ दोस्तों 71 से जब से बांग्लादेश का क्रिएशन हुआ था तब से जो है लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट जो है लैंड बाउंड्री को लेकर के कुछ मतभेद थे, डिस्प्यूट्स थे इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। तो 2015 में जो है ये लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट आ गया था और हमने जो है बांग्लादेश के साथ अपनी बॉर्डर को लेकर के समझौता कर लिया था, उसके बदले में एक्सचेंज ऑलरेडी हो चुका था। साथ ही साथ एनर्जी कोऑपरेशन पर बात चल रही थी। एनर्जी कोऑपरेशन के मामले में हमने जो है energy cooperation between India and Bangladesh deepened during Sheikh Hasina regime. Bangladesh nearly imports 2000 megawatts of electricity from India. 2000 megawatt electricity जो है बांग्लादेश इंडिया से इंपोर्ट करता है। The India Bangladesh friendship pipeline connecting Siliguri in West Bengal and Parbatipur in Bangladesh will transport 1 million metric ton per annum of high speed diesel to Bangladesh. तो कहीं ना कहीं बांग्लादेश जो है अभी भी इंडिया की इलेक्ट्रिसिटी और इंडिया के थ्रू जो सप्लाई होता है हमारा जो डीजल है उसके ऊपर काफी डिपेंडेंट है। तो ये भी जो है sheikh hasina के टाइम पर ही हुआ। डिफेंस कोऑपरेशन में India Bangladesh border border of 4096.7 kilometer is the longest land boundary that India shares with any of its neighbors. India and Bangladesh conduct joint exercise like exercise Sampriti and Bongo Sagar. Navy के साथ मिलके हम नेवी के साथ मिलकर के बोंगो सागर एक्सरसाइज करते हैं, आर्मी के साथ मिलकर के हम संप्रीति करते हैं। तो इस तरह से sheikh hasina के टाइम पर अलग अलग लेवल पर कोऑपरेशन हुआ, अलग अलग लेवल पर, साथ ही टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा मिला और मेडिकल कोऑपरेशन यानी कि भाई मेडिकल टूरिज्म में इंडिया में आने वाले जितने भी लोग ट्रीटमेंट कराने के लिए इंडिया आते हैं उनमें से लगभग 33% जो विदेशों से लोग आते हैं उसमें 33% लोग बांग्लादेश से आते हैं। तो इस तरह से sheikh hasina के टाइम पर इंडिया और बांग्लादेश के जो रिलेशंस थे उन्होंने काफी हाइट छुई, काफी प्रोग्रेस इन रिलेशंस के अंदर हुई। अब दोस्तों देखते हैं what is the significance of Bangladesh for India, कि भाई India Bangladesh जो रिलेशन है इतने अच्छे हैं तो इंडिया के लिए बांग्लादेश का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या महत्व है। तो नंबर वन जियो स्ट्रेटेजिक की भाई बांग्लादेश का जो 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 सिचुएशन है, बांग्लादेश जहां सिचुएटेड है वो एक ऐसा स्थिति है जहां इंडिया के लिए वहां पर जो है कई सारे सिक्योरिटी थ्रेट्स हो सकते हैं फ्रॉम चाइनीज साइड। तो Bangladesh hold significant geo strategic importance for India as India's eastern neighbour है ना। Bangladesh provides India with access to the Bay of Bengal and an important route for trade and connectivity with South East Asia. तो बांग्लादेश का स्ट्रेटेजिक लोकेशन काफी सुटेबल है इंडिया के लिए। साथ ही geopolitically a stable and friendly Bangladesh is crucial for India security. Geopolitical cooperation on issues such as counter terrorism, border security is vital for maintaining peace in the South Asian region. Support of Bangladesh is crucial in India's bid of UNSC permanent membership. कि भाई एंटी टेररिज्म हम बात करते थे इंटरनेशनल फोरम पर, बांग्लादेश हमारा सपोर्ट करता था। बॉर्डर सिक्योरिटी में कहीं ना कहीं बांग्लादेश हमेशा सपोर्ट करता था। साथ ही यूएनएससी में हमारी परमानेंट सीट की जो हमारी वकालत थी उसमें बांग्लादेश एकदम बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा था कि नहीं भाई इंडिया को यूएनएससी में क्या दीजिए, परमानेंट सीट दीजिए। तो बांग्लादेश यहां हमारी बड़ी मदद कर रहा था। बायलेटरल ट्रेड बढ़ रहा था तो इकोनॉमिक सेक्टर में हमें बांग्लादेश की काफी जरूरत थी क्योंकि बांग्लादेश हमारा सबसे लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर हो गया था साउथ ईस्ट एशिया में। कल्चरल और सिविलाइजेशनल एक्सचेंज के लिए भी चूंकि बांग्लादेश कहीं ना कहीं हुआ तो ओरिजिन इंडिया से ही है, तो कल्चरल सिविलाइजेशनल एक्सचेंज के लिए बांग्लादेश जो है वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्पॉट था। साथ ही इंटरनेशनल कोऑपरेशन कि जहां कहीं जरूरत लग जाए, चाहे बिम्स्टेक की बात हो, चाहे सार्क की बात हो और चाहे जो है कोप्स की बात हो, हर जगह बांग्लादेश इंडिया को सपोर्ट करता आ रहा था। और इसकी वजह सिर्फ यह थी कि we had maintained very good relations with Bangladesh.
अब देखते हैं भाई कि what challenges does the exit of Sheikh Hasina create in the India Bangladesh relations, कि sheikh hasina जब वहां से इस्तीफा दे दिया है, जब उनका एग्जिट वहां से हो चुका है, तो क्या क्या चेंजेस, क्या चैलेंजेस India Bangladesh के रिलेशंस में आ सकते हैं। तो नंबर वन जो है वो रिसर्फेसिंग ऑफ सिक्योरिटी चैलेंजेस की जो पहले एंटी इंडिया ग्रुप्स बांग्लादेश में थे, जिनको sheikh hasina के टाइम पर दबा दिया गया था, वापस से वो सरफेस पर आ जाएंगे और एंटी इंडिया बात करना शुरू कर देंगे। सेकंड है and a threat to India's connectivity with the north east, कि भाई हम सब लोग जानते हैं कि नॉर्थ ईस्ट के साथ हमारा जो कनेक्टिविटी है हमारे स्टेट्स के साथ में, वो सिलीगुड़ी कॉरिडोर के साथ में, जिसको हम चिकन नेक भी कहते हैं, काफी नैरो हिस्सा वो है। तो अगर बांग्लादेश और इंडिया के रिलेशंस अच्छे नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं वहां हमारी सिक्योरिटी थ्रेट हो सकता है। बट ये सिर्फ, आ, सिर्फ ये अभी इस पे इतना, आ, इस पे हमें इनिशिएटिव लेने की जरूरत है, पर बहुत घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि बांग्लादेश अभी भी काफी सारी चीजों को लेकर के इंडिया पर डिपेंडेंट है। इंडिया के बिना फिलहाल तो उसका काम नहीं चल सकता, और अब इंडिया वो गलती भी नहीं करने वाला है जो नेपाल के टाइम पर हमसे हुई थी। तो दोस्तों आ, हमारी कनेक्टिविटी का वहां पर एक इश्यू है। Jeopardise the bilateral trade and free trade agreement, कि भाई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात बात चल रही थी वो कहीं ना कहीं अभी रुक जाएगा। जो बायलेटरल ट्रेड था उसमें कहीं ना कहीं शुरुआती तौर पर गिरावट आ सकती है। Deterioration of people people ties की जब इतने सारे कनेक्टिविटी लिंक्स थे, ट्रेन वहां पर हम जो है चलाने जा रहे थे, बसेस के रूट्स थे, तो जब बांग्लादेश में अनस्टेबिलिटी आई है तो कहीं ना कहीं हमारे पीपल टू पीपल टाइज और कनेक्ट भी थोड़ी देर के लिए हिंडर होंगे। साथ ही जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस में ऐसा है भाई कि हम एक तरफ तो पाकिस्तान को फेस कर रहे हैं, दूसरी तरफ हम चाइना को फेस कर रहे हैं। इन दोनों को फेस करने के साथ साथ अगर बांग्लादेश की तरफ से भी किसी तरह के सिक्योरिटी चैलेंजेस इमर्ज होते हैं तो इंडिया को तीन अलग-अलग मोर्चों पर अपने को लड़ना पड़ेगा, जो हमारी आर्मी सक्षम है वो सब कर लेगी, बट एक नया चैलेंज हमारे सामने आ जाएगा। तो अब देखते हैं भाई कि what are the other challenges in India Bangladesh relations. चलो sheikh hasina के होने से वो सारी चीजें रुकी हुई थी, उनके होने ना होने से और क्या चीजें प्रॉब्लम आ सकती है, इंडिया के साथ क्या चैलेंजेस आ सकते हैं। तो sharing the trans boundary river waters, कि भाई हमने देखा कि एक तो ब्रह्मपुत्र आती है जो चाइना से हमारे स्टेट्स को होकर बांग्लादेश गुजरती है, साथ ही हमारी गंगा नदी जो है बांग्लादेश से होकर के गुजरती है। तो और भी इनके अलावा लगभग 54 कॉमन रिवर्स हैं जो इंडिया से कहां जाती है, बांग्लादेश में जाती है। तो इनके वाटर के शेयरिंग को लेकर के छोटे मोटे डिस्प्यूट से हालांकि काफी हद तक उसको रिजॉल्व किया जा चुका है। साथ ही रोहिंग्या एक इंडिया के अंदर बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, तो डिपोर्शन ऑफ रोहिंग्या, जो हम रोहिंग्यास को इंडिया से आइडेंटिफाई करके सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लाने के एक्ट लाने के बाद में जो है रोहिंग्यास का जो डिपोर्शन होने वाला था, अगर वहां फ्रेंडली गवर्नमेंट होती तो ये डिपोर्शन आसानी से एक्सेप्ट हो जाता। हो सकता है अभी डिपोर्शन में और टाइम लग जाए। India and Bangladesh have mutual but conflicts, है ना, in deportation of Rohingyas to mainland Myanmar. India seeks to give है ना primacy to deportation from its mainland first and then later facilitate deportation from Bangladesh to Myanmar. हम कह रहे हैं पहले जो बांग्लादेश से आए हैं वो पहले बांग्लादेश जाओ, फिर बांग्लादेश से म्यांमार चले जाओ। Cross border terrorism and infiltration भी बढ़ सकता है, क्योंकि जो है टेररिस्ट अब यही फिराक में है कि पाकिस्तान के साथ तो अब उनकी दाल गल नहीं रही है, चाइना अपने यहां से ऐसा होने नहीं देगा, तो टेररिस्ट, टेररिस्ट एक्टिविटीज जो है बांग्लादेश की बॉर्डर के थ्रू बढ़ सकती है। दोस्तों इसके अलावा आज की तारीख में बड़ा जो चैलेंज है वो है drug smuggling and drug trafficking. तो चूंकि फ्रेंडली रिलेशंस थे तो वहां पर काफी सारी चीजें मेंटेन्ड थी। अभी International Narcotics Control Board report the drugs trafficking through India from Bangladesh remains a prime transit point of trafficking heroin from South Asia to Europe. तो कहीं ना कहीं बांग्लादेश के थ्रू ये सारी चीजें हैं तो ये और बढ़ जाएगी। Growing Chinese influence in Bangladesh की बांग्लादेश जो है चाइना के बीआरआई प्रोजेक्ट का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। अब जब इंडिया फ्रेंडली गवर्नमेंट अगर वहां नहीं रहेगी तो बांग्लादेश कहीं ना कहीं चाइना की तरफ ज्यादा झुकेगा, उससे चाइना के साथ में बांग्लादेश के मजबूत होते रिलेशन किसी भी तरह से इंडिया के फेवर में नहीं है, जबकि सब लोग जानते हैं कि बांग्लादेश जो है वो बीआरआई का एक बहुत अहम हिस्सा है। बीआरआई के थ्रू वहां पर काफी डेवलपमेंट हो रहा है। एंड लास्ट जो है attacks on minorities across both the borders की भाई बांग्लादेश जो है वैसे तो मेजोरिटी मुस्लिम कंट्री है, इस्लामिक देश है, पर वहां पर जो है हमारे भी कई भाई रहते हैं, हिंदूज वहां पर रहते हैं, तो उनकी सिक्योरिटी जो है वो एक बड़ा चैलेंज बनेगी अगर ऐसी गवर्नमेंट वहां आती है जो इंडिया के साथ अच्छे रिलेशंस रहेंगे। हालांकि मुझे पूरा विश्वास है, भरोसा है कि बांग्लादेश में जो नई गवर्नमेंट आएगी वो इंडिया से अच्छे रिलेशंस बना के रखेगी, क्योंकि आप थ्री साइड से लैंड लॉक्ड हो इंडिया के साथ में और इधर बे ऑफ बंगाल में आप ओपन हो रहे हो, तो आपके पास में बहुत ज्यादा ऑप्शन है नहीं, बट फिर भी समय किससे क्या करवा ले कोई भरोसा नहीं है। अब देखते हैं what should be India's approach to deal with the Bangladesh crisis, की बांग्लादेश में जो क्राइसिस है उसको इंडिया को किस तरह से हैंडल करना चाहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Support to popular expression. India is a vibrant multi party democracy, should be seen as supporting the expression of popular will in a sensitive neighboring country. For example, India's support to people's movement in Nepal in 2006 against the dictatorial monarchical rule and restoration of multi-party democracy. तो हमें जो है वहां की पब्लिक और वहां की डेमोक्रेसी को डायरेक्टली सपोर्ट करना चाहिए। वहां पर से डेमोक्रेसी वापस से रिस्टोर होगी तो इससे अच्छा इंडिया के लिए कुछ नहीं हो सकता। सेकंड है expression of readiness to expand the bilateral ties की जो भी बांग्लादेश की तरफ से अगर bilateral ties को एक्सपांड करने के लिए अगर कोई हाथ बढ़ाया जाता है तो डेफिनेटली इंडिया उसके लिए विलिंग रहेगा। और अभी हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर की जो विजिट है वो इस बात का एक बहुत बड़ा संकेत इंडिया के लिए है, बांग्लादेश के लिए। Establishment of joint task force and smart border management, हम एक ज्वाइंट टास्क फोर्स बना सकते हैं, स्मार्ट बॉर्डर मैनेजमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ establishment of digital connectivity corridor का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। Early conclusion of India Bangladesh free trade agreement, जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की हम बात कर रहे थे वो जो है हमें उसके उस पर उस उसके कंक्लूजन पर जल्द ही पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि economy is the major factor in the development of any country और बांग्लादेश जो है वो अपने एक्सपोर्ट पर काफी डिपेंडेंट है, तो अगर इंडिया के साथ उसका बिजनेस बढ़ता है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं रिलेशंस जो है हमारे फेवर में आने की संभावना रहेगी। तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा कि इंडिया और बांग्लादेश के जो रिलेशन है वो आ, काफी टाइम से, वैसे तो इंडिया ने बांग्लादेश के लिबरेशन में जो रोल प्ले किया वो किसी छुपा हुआ नहीं है, और लास्ट 15 ईयर से sheikh hasina के टाइम से India Bangladesh के जो रिलेशंस थे उससे इंडिया को काफी बेनिफिट मिला, इंडिया को काफी फेवर हुआ। अब जब बांग्लादेश में इंटरनल अनरेस्ट है तो उसमें इंडिया एक रिस्पॉन्सिबल डेमोक्रेसी का रोल प्ले करते हुए निश्चित तौर पर बांग्लादेश में स्टेबिलिटी लाने की कोशिश करेगा and we all are optimistic. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और Ssb interview के पर्सपेक्टिव से वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें। अगले वीडियो में जल्द ही मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।